आज बात करते हैं साप्ताहिक राजफल की जिनांग 10.1.2020 से जिनांग 17.1.2020 तक कैसा रहेगा हमारी 12 रासियों का भविस इसके बारे में आज चर्चा करते हैं सुरुबात करते हैं राजिचकर की प्रथम्रास सर्थात्मेक राज इस राजफल सह्त्ति सामाने रहेगा आर्तिक स्थित में सुधार होगा बे की अधिकता रहेगी चलिए आ रही समस्याओं का अंत होगा पारिवारिक दायत्तों की पूर्थि होगी बिदे सयात्रा के योग बन रहे हैं राश्चक्र की दितीरास अर्थात्मितुन रहेगा आर्थिक प्रगत्थ होगी किसी लंबित कारी के पूर्ण होने की संभावना है जीवन सर्थी का सहयोग वासाने धिमिलेगा आकस्मिक धनलाव के योग बन रहे हैं राश्चक्र की दितीरास अर्थात्मितुन रहेगा आर्थिक इस्थिस सामाने रहेगी संतान के संबंध में किया जा रहा प्रयास सार्थक होगा किसी मन चाहिए उपलब्द की संभावना है देव दर्शन के योग बन रहे हैं राश्चक्र की चतुर्थरास अर्थात करकरास इस सप्ताह स्वास्थ अच्छा रहेगा आर्थिक मामलों में किसी तरह का जोखिम न उठाएं कारोबार में लाव संभाव है कारिस्थल पर टकराओं से बचें वाली वक्रोधपन नियंत्रन रखें राश्चक्र की पाँच्वी रास अर्थात सिंग रास इस सप्ताह स्वास्थ अच्छा रहेगा आर्थिक प्रगत्य होगी विरोधी शक्री रहेंगे परंतुपरास्थ होंगे किसी उच्चा धिकारी का सहयोग प्राप्त होगा राजनैतिक महत्वकांच्छा की पूर्थ ह के योग हैं राश्चक्र की छठी रास अर्थात कन्या रास इस अपता स्वास्थ अच्छा रहेगा आर्थिक इस्थित अनकूल रहेगी पारिवारिक दायत्तों की पूर्थ होगी किसी भी इस्थित में सोंस समझ कर ही निर्णे लें कोई बड़ी उपलब्ध मिलने वाली है राश्चक्र की आठ्वी रास अर्थात ब्रष्चिक रास इस अपता स्वास्थ में सुधार होगा आर्थिक इस्थित में भी सुधार होगा जीवन इस्थित में ब्रद्ध होगी चली आरही समस्याओं का अंत होगा पारिवारिक सडेंत्रों से सजग रहे राश्चक्र की नवीरास अर्थात धन्रास इस अपता हस्वास्थ अच्छा रहेगा, आर्थिक इस्थित में सुधार होगा, कोई लंबित कारिपूर्ण होगा, नए अनुबंध प्राप्त होंगे, चल अचल संपत्ति में ब्रध्ध की संभावना है। राष्चक्र की दस्वीरास अर्थात मकर्रास इस अपता हस्वास्थ सामाने रहेगा, आर्थिक हानी संभाव है, बेग इधिकता रहेगी, परंत उपहारवा संभान का लाप मिलेगा, यस और कीर्थी में ब्रध्ध होगी। मित्रों हमारे वीडियो आपको कैसे लग रहे हैं अगर अच्छे लग रहे हैं तो कि बैलाइक करिए सेर करिए और हमारे चैनल को सब्सक्राइब आवसे करिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद बहुत बहुत आभार नमस्कार